प्रम प्रशाशन ने दुनिया के देशों को रूस और चीन के हत्यार ना खरीदने की चेतामनी दी है और यहां अमेरिका ने कहा है दोनों ही देश दुनिया में अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए हत्यारों की विक्री का सहारा ले रहे हैं हाला कि अमेरिका ने भारत का नाम सीधा ना लेते हुए सीधा भारत पर ही निशाना सादा है और अमेरिका का ये बयान उस वक्त आया है कि जब भारत के रक्षा मंतरी राजनात सिंग रूस के अपने तीन दिन के यातरा के दोरान रक्षा संबंधों को और भी मजबूत करने क लिए जल्द से जल्द उसी हत्यारों को मेकिन इंडिया के तहत बनाने की बाच्चित की और साती भारत ये भी चाता है कि इस 400 मिसाइल रक्षा प्राणाली की डिलिवरी भारत को जल्से जल्द की जाए और दोनों देश के रक्षा मंतरियों ने एक सुर में इस बात का समर्थन किया है कि रूस और भारत को मिलकर रक्षा सामन से जोड़े उत्पादन करना चाहिए और इन उत्पादों के निर्यात क लिए एक मंच भी खड़ा करना चाहिए और जिसके बाद अमेरिका का ये बयान आया है कि रूस और चीन के हत्यार दुनिया के लिए विशेले हैं और इसी के जवाब में रूस ने अमेरिका का मजाक उड़ाते हुए कहा है कि अगर कोई देश रूसी हत्यार खरीदता है तो देश रूस के बज़ाए अमेरिका से गैस खरीदता है तो तो गैस नहीं बलकि स्वतंतरता के आड़ू खरीद रहा है और रूस ने डूटुक जवाब देते हुए कहाई कि अब समय बदल चुका है हत्यारों के शेत्र में अमेरिका का एक अधिकार नहीं हो सकता और अमेरि अमेरिका और यूरोप की तरफ नहीं बलकि हमारी तरफ देख रही है क्योंकि रूस और भारत ने छेत्रिय समझोते और आपसी विश्वास के दम पर अमेरिकी प्रतिबंद को जूटा साबित कर दिया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेर, सस् जरूर करें और आगे ऐसे ही खास कबर देखेने के लिए मेरे साथ बने रहे, जय हिंद, जय भारत